इस वीडियो के अंदर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ जब जियान जाएगा Queen Medusa के साथ अपनी ससुराल तो वहाँ पे क्या कांड होने वाला है, क्योंकि जियान ने जो फॉलन आर्ट फ़िल्म लेते टाइम कांड किया था ना, उसके बारे में उन लोगों को पता चल चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आगे की जो वॉइस होगी थोड़ी सी डिफरेंट होगी, क्योंकि ये वीडियो को मैंने एक साल पहले रिकॉर्ड किया था। और साथ ही ये वाला जो सीन है वो आपको बहुत ही जल्दी ऑफिशियल एपिसोड के अंदर भी देखने को मिलेगा। और इसकी शुरुआत होगी जब लिटिल फेरी डॉक्टर यान अलायंस के ऊपर हमला कर देती है और उसे जब ये पता चलेगा जो यान अलायंस है वो जियान की, इस वजह से वो फाइट को रोक देगी। और फिर क्या जियान बाबला हो जाएगा और लिटिल फेरी डॉक्टर के बड़े प्यार से हाथ पकड़ लेगा और उससे प्यार मोहब्बत वाली बातें करेगा। और ये सब देखिए Queen Medusa गुस्से से आग बबूला हो जाएगी, क्योंकि जियान ने कभी भी उससे इतने ज्यादा प्यार से बात नहीं की थी। और वहीं पे कुछ देर बाद जो लिटिल फेरी डॉक्टर होती है वो वहां से चली जाए, पर Queen Medusa गुस्से से आग बबूला खड़ी रहती है वहीं पे। तो ये देखिए जियान समझ जाता है कि Queen Medusa गुस्से में, इस वजह से वो पूछेगा Queen Medusa तुम्हें क्या हुआ, तो Queen Medusa बोलेगी कि हैवी स्वेलिंग पाइथन की जो मेरे ऊपर इमोशन हावी होते थे अब वो पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है और इसी वजह से अब मुझे तुम्हारी सोल रिकवरी पिल की कोई भी जरूरत नहीं है। ये सुनती जियान की पतलून गीली हो जाती और वो Queen Medusa से बोलेगा क्या तुम अब मुझे मारना चाहती हो, तो Queen Medusa बोलती अगर मुझे तुम्हें मारना होता तो मैं तुम्हें बहुत पहले ही मार चुकी होती। तो ये सुनती जियान काफी ज्यादा खुश हो जाएगा और फिर Queen Medusa से बोलेगा फिर तुम क्यों गुस्सा हो, तो Queen Medusa बताई कि हमारे स्नेक सेक्ट की एल्डरों को पता चल चुका है कि अब मैं वर्जिन नहीं हूँ, इस वजह से अब वो तुमसे मिलना चाहते हैं। ये सुनती जियान बोलेगा फिर मुझसे क्यों मिलना चाहती है, इसमें मेरा क्या काम। तो ये सुनती Queen Medusa गुस्से से आग बबूला हो जाती है और बोलती क्या तुम भूल गए जो तुमने किया था, इस वजह से तुम कल मेरे साथ चलोगे और तुम्हें सजा दी जाएगी, तुम्हें हजार स्नेकों से कटवाया जाएगा और मार दिया जाएगा। ये सुनती जियान की पतलून गीली हो जाती है और वो Queen Medusa से बोलेगा यार कुछ करना है यार, और वैसे भी मैं यान अलायंस का लीडर हूँ, अगर मुझे मारा जाता है तो तुम्हारे सेक्ट का रहना जीव एम्पायर के अंदर बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो Queen Medusa बोलेगी तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, तुम्हें वो मारेंगे नहीं, बस तुमसे कुछ सवाल पूछेंगे तो तुम्हें उसका जवाब देना होगा। और फिर नेक्स्ट Queen Medusa के साथ वहां चला जाता है। अब आगे
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
जियान दिखाया जाता है जो कि एक बम्बू के घर के अंदर जा रहा होता है। जैसे उसके अंदर घुसता है तो उसे दिखाई देती सामने Queen Medusa खड़ी हुई और साथ ही तीन बुड्ढी स्नेक बैठी हुई है जिनकी एज काफी ज्यादा, जिस वजह से उनकी पूरी बॉडी मुरझा चुकी है। अब तभी उन बुड्ढी स्नेकों में से एक स्नेक जियान के ऊपर अपना ग्रेविटी अटैक कर देती जो कि सेम Queen Medusa जैसा था और इस फोर्स की वजह से जियान घुटनों के बल बैठ जाता है। जियान ये सब देख के जियान थोड़ा सा चौंक जाता है, कहता है ये पागल वागल तो नहीं, कुछ बातचीत की नहीं, सीधा अटैक करना स्टार्ट कर दिया। तभी जियान अपनी ग्रीन लोटस फ्लेम को बाहर निकाल लेता है और अपनी पूरी बॉडी के ऊपर लपेट लेता है, जिस वजह से उस अटैक की पावर काफी ज्यादा कमजोर हो जाती है और जियान खड़ा हो जाता है और बोलता है अरे बुड्ढी स्नेक अम्मा क्या प्रॉब्लम है आपकी। और वहीं पर सभी बूढ़ी स्नेक हेवनली फ्लेम को देख के काफी ज्यादा खुश हो जाती है और बोलती है अरे Queen Medusa सच बोली थी, इस लड़की के पास इतनी छोटी सी एज में हेवनली फ्लेम है। तभी बीच में बैठी बूढ़ी स्नेक बोलती है जियान जब तुमने फॉलन आर्ट फ्लेम दी तब तुम्हारा क्या लेवल था। पर जियान को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था यहाँ पे हो क्या रहा है। पर जियान फिर भी रिप्लाई देता और बोलता है कि मैं डाउन वन लेवल पर था। यह बात सुनती खन बुढ़ी और भी ज्यादा खुश हो जाती, बोलती अरे सच्ची में इतनी छोटी सी एज में तुम इतने ज्यादा पावरफुल हो। तभी बीच में बैठी बूढ़ी स्नेक बोलती कि मैं फर्स्ट स्नेक वुमेन हूँ और मेरे बगल में जो बैठी है वो सेकंड और थर्ड स्नेक वुमेन है, पर हमने तुम्हें यहाँ पर Queen Medusa से रिलेटेड एक बात बताने के लिए बुलाया है। जब queen Medusa fallen art flame लेकर तुम्हारे साथ वापस आई थी तब उसने अपनी डैश डैश लूज कर दी थी। समझ जाओ यार मैं नहीं बोल सकता।
और वो चीज स्नेक वुमेन के लिए काफी ज्यादा वैल्यू रखती है, पर तुम्हारी वजह से हमारी क्लेन लीडर ने वो लूज कर दी। तभी जियान बोलता है जो भी फॉलन आर्ट फिल्म के अंदर हुआ उसके बारे में मुझे कोई भी आइडिया नहीं है। यह बात सुनते वो सभी स्नेक वुमेन काफी ज्यादा गुस्से में आ जाती है। साथ ही Queen Medusa के फेस पे भी काफी तेज गुस्सा आ जाता है। वो बूढ़ी स्नेक अपने मन में बस यही बोलेंगे साले ठरकी। और जियान बोलता है कि उसके अंदर कुछ भी हुआ उसका कोई भी प्रूफ नहीं है, तो आप लोग बिना प्रूफ के मुझ पे आरोप लगा रहे हो और आप लोग सोच रहे हो कि मैं आपकी पावर से डर जाऊंगा क्योंकि आपके पास डाउजोंग लेवल की एक वॉरियर है। तो मैं आपको बता दूं कि मैं पूरी अलायंस का लीडर हूं और उसके अंदर नौ से दस डांग वांग लेवल के वॉरियर है और साथ ही मेरे पास काफी बड़ी फौज भी है, तो ये छोटे से स्नेक सेक्ट को तबाह करना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। तभी फर्स्ट स्नेक वुमेन बोलती है हाँ मुझे पता है कि तुम पूरे अलायंस के चीफ हो, पर हम ये जो बातें बता रहे हैं वो प्रूफ के साथ ही बता रहे हैं क्योंकि हमने कुछ टाइम पहले Queen Medusa की बॉडी को एक सीक्रेट दाउ टेक्निक से चेक किया था, तब हमें Queen Medusa के पेट के अंदर एक छोटी सी एनर्जी दिखाई दी थी और वो एनर्जी शायद से Queen Medusa ब्लड लाइन है, पर अभी कोई कंफर्म नहीं हुआ क्योंकि वो एनर्जी काफी ज्यादा वीक है। ये बात सुनते ही जियान के एकदम से होश उड़ जाते हैं और वहीं पर Queen Medusa भी ये बात सुनते ही एकदम से चौक हो जाती है और उसके दिमाग के अंदर बहुत सारी बातें एकदम से चलने लगती है। पर जो Queen Medusa का चेहरा गुस्से से एकदम से लाल हो रखा था वो एकदम से शांत हो जाता है और उसका जो हाथ था वो उसके पेट में पहुंच जाता है और उसे सहलाने लगती है। तभी फर्स्ट स्नेक जियान से बोलती है ये बात तुम्हें बताना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थी क्योंकि तुम इस बेबी के बाप हो। पर जियान ये बात हजम ही नहीं कर पा रहा था कि वो बाप बनने वाला है, वो भी इस उम्र में। पर जियान ये बात बिल्कुल हजम ही नहीं कर पा रहा था, वो मानने को तैयार ही था कि वो बाप बनने वाला है। बहुत सारे रीजन देने लगता है और बोलता है शायद ये हैवी स्वेलिंग पाइथन Queen Medusa की बॉडी से मर्ज हुआ, इस वजह से उसके पेट में कोई एनर्जी फॉर्म हो गई हो। और वहीं पर जियान को इस तरीके की बातें करते देख Queen Medusa थोड़ी सी अपसेट हो जाती है क्योंकि Queen Medusa ने जियान के साथ काफी समय बिता लिए थे, इस वजह से जियान को लेकर उसके लिए थोड़ी सी फीलिंग जाग चुकी थी। पर जियान इस बात को बिल्कुल भी मानने को तैयार नहीं था, इस वजह से हमारी हॉटेस्ट क्वीन थोड़ा सा मुरझा जाती और उसका चेहरा एकदम से उतर जाता है। और वहीं पर जियान बहुत सारी बहस करने के बाद एक टाइम पे मान जाता है कि चलो ठीक है कि Queen Medusa के बेबी होने वाला है, तो फिर बताओ मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तभी फर्स्ट स्नेक लेडी जियान को बताती है जो हमारी मेडूसा होती है उसके अंदर तीन तरीके के बेबी होते हैं, पहला होता है लो बेबी, फिर आता है मीडियम बेबी, फिर आता है हाई बेबी। और ये जो बेबी की रैंक होती है डिपेंड करती है उनको किस तरीके से केयर किया जा रहा है पेट के अंदर। तो जियान बोलता है तो मैं इसमें क्या कर सकता हूँ तुम्हारी हेल्प। तभी फर्स्ट स्नेक वुमेन बोलती है हमारे स्नेक सेक्ट में सिर्फ और सिर्फ लो क्लास बेबी करने की इंग्रेडिएंट बचे हुए हैं, मीडियम क्लास वाले बेबी को पैदा करने के लिए जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो हमारे पास नहीं है। पर हमें Queen Medusa ने बताया कि तुम सिक्स टीयर के एल्केमिस्ट हो, अगर तुम हमारी मदद करते हो और हमें सिक्स टीयर की एक पिल बना के देते हो तो हम एक मीडियम ग्रेड के बेबी को पैदा कर सकते हैं। मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ समझ रहे हो ना। तभी फर्स्ट स्नेक वुमेन अपनी बातों को कंटिन्यू रखती है और बोलती है और वहीं पर हाई लेवल की बेबी को पैदा करने के लिए हमको चाहिए एक सेवन टीयर की पिल और उसका नाम है heaven soul blood bone pill. तभी जन Queen Medusa की तरफ देखता है जो कि एक छोटी सी बच्ची की तरह मुरझाई हुई खड़ी हुई थी, जो मारने का एटीट्यूड घमंड वगैरह सब कुछ गायब हो चुका था Queen Medusa के फेस से और बॉडी लैंग्वेज से भी। तभी जन फर्स्ट स्नेक वुमेन की तरफ देखता और बोलता कि Queen Medusa कौन से लेवल की बेबी थी। तभी फर्स्ट स्नेक वुमेन बोलती है Queen Medusa मीडियम ग्रेड की बेबी थी। तो फिर जन Queen Medusa की तरफ देखते हुए बोलता है अगर मेरा बेबी होता है तो फिर वो हाई लेवल का बेबी होगा, ये लो ग्रेड मीडियम ग्रेड वाला मेरा बेबी नहीं होगा, वो होगा सिर्फ हाई लेवल का। मैं बनाऊंगा सेवन टीयर की पिल को। जैसे ही ये वर्ड जियान के मुंह से निकलते वैसे Queen Medusa का चेहरा एकदम से खुशी के मारे लाल हो जाता है, मतलब वो खुशी के मारे बस फूल ही नहीं समा रही थी। और इन पर ये बात सुनकर वो सारी स्नेक बुढ़िया भी काफी ज्यादा खुश हो जाती है। तभी जियान बोलता है कि मुझे इसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए, मैं अभी तो टीयर सेवन की पिल को अभी रिफाइन नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मुझे रिफाइन करने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तभी फर्स्ट स्नेक वुमेन बोलती है कि ठीक है, पर तुम्हारे पास मिनिमम दो साल है, क्योंकि एक स्नेक बेबी को पैदा होने में तीन से पांच साल लगते हैं। तो जियान कहता है ठीक है, मेरे लिए दो साल काफी होंगे, आप मुझे पिल रिफाइन करने के लिए जो इंग्रेडिएंट की जरूरत पड़ेगी उसकी एक लिस्ट दे दीजिए। तो स्नेक वुमेन एक लिस्ट बना के जियान को दे देती है और फिर जियान और Queen Medusa साथ में उस रूम से बाहर आ जाते हैं, पर वो दोनों एक दूसरे से बात नहीं करते हैं। ऐसे वो दोनों बिना बात किए हुए काफी दूर तक चलते रहते हैं। तभी जियान बहुत सारी हिम्मत जुटा के Queen Medusa की तरफ देखता है और बोलता है देखो मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और मुझे लगता भी नहीं कि हमारा कोई बेबी होने वाला भी है, पर मैंने जो प्रॉमिस किया पिल बनाने का मैं दो साल के अंदर तुमको ला के दे दूंगा। ये बात सुनती खन Queen Medusa काफी ज्यादा उदास हो जाती है और बोलती है अगर हमारा बेबी होता भी तो तुम्हें कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, मैं खुद ही संभाल सकती हूँ अपने बेबी को, कभी भी मेरा बेबी और मैं तुम्हारे पीछे नहीं आएंगे, और मुझे पता है कि तुम्हारी लाइफ में काफी सारी प्रॉब्लम्स हैं और ये भी पता है कि तुम्हारा दिल किसको चाहता है, तुम बस इतना कर देना कि तुम मुझे टीयर सेवन की पिल ला के दे देना बस। क्योंकि Queen Medusa जानती कि जियान सिर्फ और सिर्फ यूनर से प्यार करता है, वो भी बेइंतहा, और वो इसे किसी भी हाल में नहीं छोड़ेगा। पर Queen Medusa जियान से काफी ज्यादा प्यार करने लगी थी अब, पर जियान को Queen Medusa की एक भी बात समझ नहीं आई थी और उसके दिल में अभी भी Queen Medusa के लिए ऐसी कोई बड़ी भावना नहीं थी प्यार मोहब्बत वाली। और वहीं पर Queen Medusa ये सब बातें बोलकर वहां से चली जाती है, पर वो काफी ज्यादा अपसेट थी और जियान भी दूसरे रास्ते वहां से चला जाता है। और यहीं पर एक लंबी जर्नी का अंत हो जाता है Queen Medusa और जियान की। Queen Medusa आपको थोड़ी थोड़ी जगह देखने को तो मिलेगी, वो भी जियान की यादों में खो रखी होगी, ऐसा भी नहीं कि पूरी तरीके से कट हो जाएगी, आपको देखने को जरूर मिलेगी थोड़ी थोड़ी। पर ये मूवमेंट भी काफी ज्यादा अपसेट मूवमेंट होगा और ये वही मूवमेंट होगा जहां पर आपको एक सैड स्टोरी दिखाई जाएगी, क्योंकि Btth के अंदर आपको एक ऐसा एपिसोड जरूर देखने को मिलेगा जैसे कि आपने थ्री ईयर एग्रीमेंट में देखा जहां पर यूनियन और जियान की ब्रेकअप टाइप का हो जाता है। सीजन फाइव में यूनर जियान को छोड़कर अपनी क्लैन वापस चली जाती है। ऐसी एपिसोड आपको आगे देखने को और भी मिलते रहेंगे। और हाँ, एक और बात इंपॉर्टेंट तो रही गई, जो हाई लेवल और मीडियम ग्रेड के जो बेबी होते हैं वो लेवल पे डिपेंड किए जाते हैं, जब वो पैदा हो रहे हो कौन से लेवल पर है। जो हाई लेवल का मेडूसा बेबी होता है वो डाउजोंग लेवल पे होता है। तो यही सब था हमारी स्पेशल नोवेल की वीडियो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें, लाइक नहीं करोगे तो मोटिवेशन कहां से मिलेगा वीडियो बनाने का, तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करें। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल भी दबा ले और साथ ही इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूले, लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।